मैकडोनल्ड जैसे french fries ना आप भी बना सकते हो घर पर बहुत ही आसानी के साथ, बिल्कुल मार्केट जैसा टेस्ट आएगा। तो आपने क्या करना है, इस तरीके से बड़े साइज़ वाले आलू लेने हैं। आलू को अच्छे से छील लेंगे और फिर पहले हम आलू को तीन स्लाइसिस में कट करेंगे। उसके बाद एक एक सेंटीमीटर के हम लंबाई में कट करेंगे। आप देख सकते हैं जैसे मैं वीडियो में आपको दिखा रही हूँ, सेम आपने ऐसे ही कट करना है। इस तरीके से आलू का वेस्टेज बहुत कम होता है और परफेक्ट french fries बनकर तैयार होते हैं। ये देख सकते हैं आप, साइज़ भी बहुत अच्छा है और कटिंग भी बहुत अच्छे से हो चुकी है। आलू को धो लेंगे। धोने के बाद पैन में मैंने पानी रख दिया है बॉईल होने के लिए। आधा चम्मच नमक ऐड कर देंगे और उसमें कटे हुए आलू डाल देंगे। सिर्फ आपने पानी के अंदर एक बॉईल आने का वेट करना है। जैसे ही बॉईल आ जाएगा आपने आलू को बाहर निकाल लेना है। दो से तीन मिनट आपने नहीं पकाना, वरना ये ओवर कुक हो जाएंगे। बॉईल आने के बाद ना फ़ौरन गैस बंद कर दे और इनको निकाल लें और फिर इसके ऊपर ना ताज़ा पानी डालें ताकि कुकिंग प्रोसेस यहीं ख़त्म हो जाए। चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। इसको डालेंगे किचन टॉवल के ऊपर ताकि इसके अंदर जो मॉइस्चर है वो ख़त्म हो जाए। ये देखिए इतना हमने इसको कुक करना है, अगर आप मैं इसको मोड़ूँ तो ये टूटे ना। फिर डालेंगे इस पर एक बड़ा चम्मच भरकर कॉर्नफ्लावर, कॉर्नस्टार्च जो भी आपके पास हो, और अच्छे से ना इनको कोट कर लेंगे। अगर आप चाहते हो बिल्कुल मार्केट जैसा टेस्ट आए आपके फ्राइज़ में तो आप थोड़ा देर वेट करो, इनको ना फ्रिज में रख दो आधे घंटे के लिए। अगर टाइम ज़्यादा है तो और भी देर के लिए रखो, जितना देर आप रखोगे उतने ही crispy fries बनकर तैयार होते हैं। फिर गर्मा गर्म तेल के अंदर इन्हें फ्राई कर लेंगे अच्छा गोल्डन कलर आने तक। और ये देखिए आप लुक और टेक्सचर देख सकते हो, बिल्कुल मार्केट जैसे फ्राइज़ आपके घर पर बनकर तैयार हो जाते हैं। सारे निकाल लेंगे हम ऑयल में से बाहर। अब इनको ना आप किसी पेपर पर निकालें ताकि जो एक्स्ट्रा ऑयल ना वो भी निकल जाए और एकदम ये क्रिस्पी करारे से रहें। तो मैं यहाँ पर ना ओडी का यूनिरैप यूज़ कर रही हूँ जो कि बहुत ही अच्छा रहता है। यहाँ पर लेंगे हम एक पेपर बैग, ये भी ओडी का ही मैं यूज़ कर रही हूँ। इसके अंदर सारे फ्राइज़ डालेंगे और ऊपर से डालेंगे पेरी पेरी मसाला और अच्छे से कर लेंगे मिक्स। और बस ये बैग ना मैंने अपने बच्चों को दे दिया था तो उन्हें यकीन नहीं आ रहा था कि ये french fries मैंने घर पर बनाए। फ्रेंड्स आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरा वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया ना तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। Thanks for watching this video.